हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम एक नए causative verb के बारे में सीखेंगे जो है Let. इसका मतलब होता है to allow someone to do something. Here the subject does not do anything, rather he or she allow someone to do something. आज हम देखेंगे कि हम Let का यूज़ अलग-अलग sentences में कैसे करें और किस रूल का फॉलो करें। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं पॉजिटिव सेंटेंस से। इसको पॉजिटिव सेंटेंस में यूज़ करने का रूल है पहले सब्जेक्ट, फिर उसके बाद हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब हमेशा टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होता रहेगा, फिर Let, फिर उसके बाद उस पर्सन को शो करना है जिसको आप अलाउ कर रहे हैं, फिर उसके बाद वर्ब, वर्ब हमेशा फर्स्ट फॉर्म में रहेगा और लास्ट में आपको ऑब्जेक्ट का यूज़ करना है। So let's see some examples of it to get a clear concept. I let my son play in the park. मैं अपने बेटे को पार्क में खेलने की अनुमति देता हूँ। आप देख सकते हैं ये सेंटेंस में कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं है क्योंकि ये सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनाइट में है। My friend lets me use her mobile. मेरी जो दोस्त है वो मुझे उसकी मोबाइल यूज़ करने देती है। ये सेंटेंस में जो सब्जेक्ट है वो थर्ड पर्सन सिंगुलर है, इसीलिए हमने Let के बदले लेट्स का यूज़ किया है। My teacher let me give the answer of that question. मेरे टीचर ने मुझे उस प्रश्न का उत्तर देने दिया। यहाँ पे हमने लेट्स का यूज़ नहीं किया है क्योंकि ये सेंटेंस पास्ट इंडेफिनाइट में है। I let you speak after him. मैं उसके बाद तुमको बोलने के लिए अलाउ करूँगी या अनुमति दूँगी। आप देख सकते हैं ये सेंटेंस फ्यूचर में है, इसीलिए हमने विल का यूज़ किया है। अब चलिए देखते हैं इसका नेगेटिव सेंटेंस। नेगेटिव सेंटेंस में इसका जो रूल है वो पॉजिटिव की तरह सेम ही रहेगा, बस हमको हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट का यूज़ करना है। इसके एग्जाम्पल्स में आता है I will not let you sleep, मैं तुमको सोने नहीं दूंगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब विल है तो इसके बाद हमने नॉट का यूज़ किया है। He didn't let me speak, उसने मुझे बोलने नहीं दिया। My brother does not let me use his laptop, मेरा भाई मुझे उसका लैपटॉप यूज़ करने नहीं देता है। अब चलिए देखते हैं इसको इंटरोगेटिव सेंटेंस में कैसे यूज़ करते हैं। इंटरोगेटिव सेंटेंस में यूज़ करने का इसका रूल है पहले हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर Let, फिर उसके बाद उस पर्सन का नाम शो करना है जिसको हम अलाउ कर रहे हैं, फिर उसके बाद वर्ब, वर्ब हमेशा फर्स्ट फॉर्म में रहेगा और लास्ट में object. For example, did he let you sit here, क्या उसने आपको यहाँ बैठने दिया? Does your teacher let you play football, क्या तुम्हारी टीचर तुमको फुटबॉल खेलने देती है? Does your mother not let you eat out, क्या तुम्हारी माँ तुमको बाहर खाना खाने नहीं देती? यहाँ पे ईट आउट का मतलब होता है कोई रेस्टोरेंट या होटल में खाना खाना।
जब हम इसका डब्ल्यू एच वर्ड के साथ इंटरोगेटिव सेंटेंस बनाते हैं तब रूल सेम ही रहता है, बस स्टार्टिंग में हमको डब्ल्यू एच वर्ड का यूज़ करना होता है। जैसे कि why does he not let me play, वो क्यों मुझे खेलने नहीं देता।
Why did you let your daughter go to the party alone? तुमने अपनी बेटी को अकेले वहाँ पार्टी में जाने क्यों दिया था?
Why have you let him do this work, तुमने उसको ये काम करने क्यों दिया है। Why will you let him eat this food, तुम उसको ये खाना खाने कैसे दोगे। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा इंटरोगेटिव sentences. अब चलिए देखते हैं इसको इम्पीरेटिव sentences में कैसे यूज़ करते हैं। इम्पीरेटिव सेंटेंस का मतलब होता है जहाँ पे कोई किसी को इंस्ट्रक्शन देता है, रिक्वेस्ट करता है या फिर कमांड देता है। इसको सेंटेंस में यूज़ करने का रूल है, पहले Let, फिर उसके बाद उस पर्सन को शो करना है जिसको आप इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं या फिर रिक्वेस्ट कर रहे हैं, फिर उसके बाद वर्ब, वर्ब हमेशा फर्स्ट फॉर्म में रहेगा और लास्ट में आपको ऑब्जेक्ट को शो करना है। इसके एग्जाम्पल्स में आता है let us go to the market, हमें मार्केट जाने दो। Let us discuss the matter, हमें इस घटना पे चर्चा करने दो। Let me take the food, मुझे खाना खाने दो। हमने यहाँ पे Let को एज ए रिक्वेस्ट यूज़ किया है। Let him take food first, उसको पहले खाना लेने दो। Don't let her sit here, उसको यहाँ पे बैठने मत दो। Don't let him pluck the flower, उसको फूल तोड़ने मत दो। आप देख सकते हैं ये सब sentences में हमने Let को एज ए कमांड या फिर इंस्ट्रक्शन यूज़ किया है। इसको हम टू इन्फिनेटिव के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। आइए चलिए देखते हैं कैसे। सेंटेंस के स्टार्टिंग में हमको टू के साथ Let का यूज़ करना है और उसके बाद सेंटेंस को एज इट इज़ लिख देना है। जैसे कि to let your child use mobile for more than one hour is not good, बच्चों को एक घंटे से ज़्यादा मोबाइल यूज़ करने देना सही नहीं है। To let that boy enter that room was not good for girls, उस कमरे में उस लड़के को घुसने देना लड़कियों के लिए सही नहीं था। इसको हम अपने sentences में एज ए जेरंड भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि thank you for letting me know, मुझे बताने के लिए धन्यवाद। Letting that child play here can be dangerous, उस बच्चे को यहाँ पे खेलने देना खतरनाक हो सकता है। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में आपने देखा कि हम Let का यूज़ कैसे और किस तरीके से अपने sentences में करते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में Let के पैसिव फॉर्म के साथ। So till then bye, take care.